इजा क्या हुआ इतंगास चो तबियत खराबे क्या हाँ एक अधी कॉफ कॉफ फीबर और बॉडवी पें और है दो हफुते से 20 अधी कॉफ इन तो डॉक्टर को दिखाना चलिए न बच्चा डॉक्टर को नहीं दिखाया दिखाया था आंटी लेकिन दवाई कोई असर ही नहीं कर रही है एक बात बताओ कफ में ब्लड भी आ रहा है क्या बेटा हाँ दो तीन दीन से कफ में ब्लड भी आ रहा है इतना कफ हो रहा है फीवर हो रहा है अगर कफ में ब्लड भी आ रहा है तो बेटा तुम्हें काम करना तुम लंक्स के डॉक्टर को दिखाना और डॉक्टर को दिखाके न टीबी का टेस्ट जरूर कराना ठीक है बेटा एक बार TB का टेस्ट करा ना ठीक है आंटी मैं दिखाऊंगे आया आंटी नमस्ते कैसी हो जा मैं तो ठीक हूँ तुम बताओ कैसी हो और तुमारी खासी कैसी है मैं भी अच्छी हूँ आंटी आपने बताया था फिर मैंने डॉक्टर दिखाया और मैंने TB के टेस्ट कराया तो मुझे लंग्स TB डाइगनोस हुआ था अभी एक महिने से मेरी मैडिसन चल रही है तो मेरी खासी काफी कम हो गई है तुमारे सारे सिम्टम्स TB चैसे ही लग रहे थे इसलिए मैंने बोला कि TB का टेस्ट कराओ अब जो दवाईया डॉक्टर ने दी है वो अच्छे से टाइम से खाना है ठीक है बेटा बिल्कुल भी दवाईया मिस नहीं करनी है और उसके साथ सथ अच्छा खाना बहुत इंपोर्टेंट है बाहर का खाना नहीं खाना है ठीक है अच्छा खाना घर का खाना प्रोटीन रिच खाना ये सब खाना है ठीक है आंटी अभी नौ महीने के लिए दवाई खाने के लिए बोला है थैंक यू आंटी आपने मुझे तीबी के बारे में बताया और मैंने जल्दी से टेस्स करा लिया थैंक यू सो मच हा बेटा अब तुम जाती हो ना तो मास्क पहन के जाना ठीक है क्योंकि तुम्हारा लंक्स टीबी है तो दोस्त्रे को फैलने का दर होता है थोरा सब कुछ महीनों के लिए तुम मास्क जरूर पहना जब भी बहार जाओगी ठीक है टेक केर बेटा अगर आपको भी दो हफते से ज्यादा खासी और खासी में बलड आता है अब खाना खाने का मन नहीं करता है वेट लॉस हो गया है और बॉड़ी पेइन फीवर यह सब एक ही साथ में हो रहे है तो आपको भी टीबी का टेस्ट जरूर कराना चाहिए थैंक यू सोबश वाचिंग